हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। दोस्तों, अफ़गानिस्तान के बारे में अभी तो किसी से कुछ भी नहीं छुपा हुआ है। अफ़गानिस्तान की पंजशीर घाटी में एक बड़े भाग पर कब्जा करने का दावा करने वाले तालिबान के हाथ एक बहुत बड़ा खजाना लगा है। तालिबान की ओर से ये दावा किया जा रहा है कि खजाना और किसी का नहीं, बल्कि अमरुल्लाह सालेह का है। तालिबान को इस अचूक संपत्ति के तौर पर यह खजाना सालेह के घर से मिला है और बताया जा रहा है कि तालिबान को सालेह के घर में 6.5 मिलियन डॉलर मतलब कि करीबन 48 करोड़ रुपए मिले हैं। कहा तो यहाँ तक जा रहा है कि इस खजाने में तालिबान के हाथ सोने की ईंटें तक लगी हैं। बता दें कि अमरुल्लाह सालेह खुद को कार्यवाहक राष्ट्रपति होने का दावा करते हैं। दरअसल तालिबान की ओर से एक वीडियो जारी किया गया है। इस वीडियो में तालिबान के कुछ लड़ाके डॉलर की गड्डियों को एक बैग में भरते नजर आ रहे हैं और इसके साथ ही उनके पास में रखी हुई है सोने की ईंटें भी दिखाई दे रही हैं। माना जा रहा है कि अगर तालिबान के दावे में थोड़ी सी भी सच्चाई निकलती है तो इसमें विद्रोहियों के आंदोलन को एक बड़ा झटका लग सकता है। गौरतलब है कि इससे पहले तालिबानी अमरुल्लाह सालेह के घर तक पहुंच गए थे। उन्होंने सालेह के घर पर भी कब्जा कर लिया था। वहीं नाटो महासचिव जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने पूर्व सरकार के त्वरित पतन के लिए अफगानिस्तान के राजनीतिक सैन्य नेतृत्व को जिम्मेदार ठहराया था। टोलो न्यूज़ ने रविवार को बताया कि स्टोल्टेनबर्ग ने कहा कि पूर्व सरकार के पतन के लिए अमेरिका नाटो जिम्मेदार नहीं है। उन्होंने कहा कि अफगान सुरक्षा बलों के कुछ हिस्से में बहादुरी से लड़ाई लड़ी, लेकिन देश को सुरक्षित करने में असमर्थ रहे, क्योंकि अंततः अफगान राजनीतिक नेतृत्व तालिबान का सामना करने और उसे शांतिपूर्ण समाधान को प्राप्त करने में विफल रहा, जो अफगानी चाहते थे। तो दोस्तों, न्यूज़ पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलना। नमस्कार।